जैहिंद सभी नौजवानों का हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल आर्मी वाला पे तो आप लोग जुड़ जाएगा सेशन को लाइक सेर करजीगा आपके लिए जीके जीस क्ला स्टार्ट हो चुकी है दोस्तों आज आपके लिए टार्गेट दे रहे हैं 45 कोश्चन आपके हैं उसमें से आपको टार्गेट देने की आप लोग 40 प्लेस कोश्चन सही करके दिखाए और अपना स्कोर कमेंट बॉक्स में जरूर बताया दोस्तों लाइक करिएगा सेशन को लाइक सेर भी करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिएगा करेकटंस सागर बांध किस राजमें इस्थित हैं इंप्वाटन कोश्चन है सभी दोस्तों के लिए कि महारारा सुगर्ण प्रताव भांध किस राजमें इस्थित नरवे किमें मित्रों बनेगा और ब्लॉप सब्सक्राहर करा ब्लन होगा और राजस्थान अग्ला यह proud कि 첫 क्या होगा कि हडपा जो कि किस नदी के किनारे इस्थित है सभी नोजवान याद रखेंगे आपसन क्या होगा आपका और यहां पर बनेगा अगले कुछ नदर बढ़ते हैं अगला कुछ ने आपका कि भारत के आजादी के समय कांग्रेस का अधिक्च कौन था भारत के कि आजादी के समय कांग्रेस का अधिक्च कौन था तो जे बे करपलानी यानि की ऑप्सन क्या होगा बी करेक्ट आंसर बढ़ेगा अगला कोश्चन है कि निम लिखित में से खिचली वंस का संस्थापक कौन था खिलजी वंस का संस्थापक आपको बताना है प्यारा सा कोश क्या बनेगा कि खिचली वंस का संस्थापक कौन था तो आप लोग करेक्ट आंसर करेंगे जलाल उद्दीन क्या होगा ऑप्सन सी यहां पे करेक्ट आंसर बनेगा और अगला कुश्चन है कि देन ए इलाही को श्विवकार करने वाला पहला हिंदू राजा कौन था पहला हि सेन बीरबल राजय के शिंद देव राई यह इन में से कोई नहीं यह से कोई नहीं तो सभी नवाजवान भाईयों का राइट अंसर क्या होगा कि हिंदु राजा पहला कौन था टो वीर्बल था और आपको याद रखना है अगला कोश्टरेंट मित्रों कोश्चर नमर आपका 6 कुश्रेंग ने सवर कर बहादुरसा जफर यह इन कोई नहीं या इन में से कोई नहीं तो correct answer बनेगा मेरे मित्रों option B क्या होगा आपका ये अठा सत्ताउन के बिद्रोह को भारत का प्रथम सत्तता संगराम किसे ने कहा था तो वीर सावर करने कहा था अगला question है कि अलाउद दिन खिल जी के सेना पती का नाम क्या था अलाउद द करना है तो right answer क्या बनेगा option A क्या होगा मलिक काफूर मलिक काफूर को दोस्तों क्या कहता है 1000 दिनारी भी कहा जाता है इसको हजाद एक हजाद दिनार में दोस्तों क्या किया था अलाउद दिन खिल जी ने खरीदा था तो बढ़ते हैं अगले question तरफ अगला question है आपका कि केरल में कौन सी भासा बोली जाती है कौन सी भासा बोली जाती है कौन सी भासा बोली जाती है आपको इसका आंसर करना है मड़ पहुजी भाईयों का राइट अंसर होगा option D option D क्या होगा मलियालम जो की केरल में बोले जाती है अगला कुश्चन है कि भारत का पर्थम वाइसराय कौन था भारत का पर्थम वाइसराय कौन था आप लोग को इसा अंसर करेंगे सी राज गोपालचारी लाड माउंट बेटेन लाड कैनिंग या फिर इनमे से कोई नहीं या इनमे से कोई नहीं तो करेंट आंसर क्या होगा कि भारत का पर्थम वाइसराय कौन था लाड कैनिंग था यानि कि option क्या होगा C सभी right answer करेंगे ऑप्सन C क्या होगा सभी फोजी भाईयों का right answer बनेगा अगला कुश्चन है दो फिर विस दिन तो सभी राइट आंसर होगा अठारा दिन अठारा दिन क्या होगा आपका करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन सी महाभारत का पर जो की युद्ध अठारा दिन तक चला था अगला कुश्चन है मेरे मित्रों कि नागर होल राष्टे उद्ध्यान किस राज में इस स्थित हैं तो उत्रप्रदेश गुजरात करनाटक या फिर जार खंड या फिर जार खंड तो करेक्ट आंसर बनेगा करनाटक क्या होगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर बनेगा नागर होल राष्टे उद्ध्यान जो कि कहां पर है तो करनाटक राज में इस्थित हैं अगला जो कि सूट से सम्द्धित हैं अगला कुशिन है दोस्तों कि आजाद बच्पन की और पुस्तक के लेखक कौन है आजाद बच्पन की और पुष्टक लेखक कौन है मौलाना कलाम आजाद तो क्रेक्ट आंट्र थि रखेंगे आप लोगी याद एप्टर मेन पे यहाँ प्रणेसर बनेगा अग्र दोस्तों आप लोगो पीडियाँ चाहे तो अब अभी तक हमारी जो और करता है स्टोरी का प्रकास कौन सा विटामिन उत्पन करता है तो कि उत्पर्ण करता है तो सूरी का प्रकाष जो कि क्या होता है विटामिन ए विटामिन बी विटामिन डी या फिर विटामिन बीवन या फिर विटामिन बीवन तो सूरी का प्रकाष जो कि कौन सा विटामिन उत्पर्ण करता है तो विटामिन डी विटामिन डी यानि कि आप तो गयाद रखेंगी विटामिन D option क्या होगा सी करेक्ट आंसर बनेगा यहाँ पर option क्या होगा option vitamin D correct answer होगा अगला question है कि तापमान देखने के लिए यानि तापमान दिखाने के लिए थार्मामेटर में किसका उपयोग किया जाता है हीरा का ग्रेफाइट का पारा का या फिर तांबा का तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा कि तापमान दिखाने के लिए थर्मा मीटर में जो की पारा यानि की आपका उप्सन क्या होगा से यानि की आपका करेक्ट आंसर होगा पारा का प्रियोग किया जाता है अगला 12 December को तो correct answer है मित्रों बनेगा आपका 21 March को क्या होता है आपका 2001 मना जाता है अगला कुश्यन है मेरे मित्रों की भारत संयुक्ती राष्ट्र का सदस्व से कब बना था भारत संयुक्त राष्ट्र का सदस्व कब बना था 1980, 1972, 1945 या फिर 1931 या फिर 1931 तो correct answer बनेगा 1945 बेरे फोजी बाजियों का right answer क्या होगा 1945 यानि की option क्या होगा C correct answer बनेगा अगला question है कि योजना आयो के पर्थम अध्यक्ष कौन थे सरदारवाला भाई पटेन डाक्टर बियार अंबेटकर पंडित जवाहला नहरू, डाक्टर राजिंदर पसाद डाक्टर राजिंदर पसाद correct answer बनेगा कि योजना आयो के पर्थम अध्यक्ष कौन थे तो पंडित नहरू यानि पंडित जवाहला नहरू option क्या होगा C correct answer होगा अगला question दोस्तो है अगला आपका है कि सबसे बड़ा लोग तांतरिक देश कौन सा है भारत है अमेरिका, बृतेन या फिर चीन दोस्तों आप लोगों से question है कि सबसे बड़ा हस्ट लेकित समिधान किस देश का है किस देश का है तो वहा कौन सा देश होगा भारत जो की सबसे बड़ा लोकतांतरिक देश है और आपके भारत का ही जो की भारत का सबसे बड़ा समिधान है सबसे बड़ा हस्ट लेकिस समिधान है अगर आप से कोई सबसे छोटा समिधान किस देश का है तो आपका होगा अमेरिका का अगले कुछें दर बढ़ते हैं कि मै क्या बनेगा भारत और चीन मैक मोहन रिखा ऑ मनेगा से देश किसी देश में इस्तित है पाकिस्तान नेपाल भारत या फिर बांगला देश या फिर बांगला नेश सभी फोजी भाई एक बार्श का आंसर करेंगे तो correct answer क्या बनेगा कि Mount Everest किस देश में इस्टेश है तो आपका नेपाल नेपाल जो कि correct answer बनेगा आपका option क्या होगा बी correct answer सभी फोजी भाईयों का right answer होगा अगला question है कि Olympic खेलों का आयोजन केतने वर्सों के पश्चात होता है चार वर्स दो वर्स एक वर्स या फिर पांच वर्स या फिर पांच वर्स तो correct answer क्या बनेगा कि आपका Olympic खेलों का आयोजन जो की चार वर्स के पश्चात होता है चार वर्स के अंतराल में होता है option क्या होगा correct answer बनेगा option A आपका right answer बनेगा अगला question है कि लाला लाजप्तराय की मृत्तु हुई लाला लाजप्तराय की मृत्तु कहां पे हुई चोरी-चोरा कांड आज सही योग आंदोलन Simon Commission या इन में से कोई नहीं या इन में से कोई नहीं तो correct answer क्या बनेगा Simon Commission यानि कि option C क्या होगा correct answer बनेगा अगले question दर बढ़ते हैं आपका कि Tiger Woods किस खिल दे सम्मंदित है Tiger Woods किस खिल दे सम्मंदित है Golf, Badminton, Tennis या फिर Kabaddy या फिर Kabaddy तो सभी दोस्त याद रखेंगे आपका Tiger Woods जो कि आपका किसे सम्मंदित है Golf से Golf आपका यहाँ पे correct answer बनेगा सभी मित्र आपका correct answer होगा option A अगला question है कि भारत के किस राज्ज में लोगसभा की सरवाधिक सीटे हैं लोगसभा की सरवाधिक सीटे हैं मध्यपरदेस महाराष्ट उत्तर-प्रदेस या फिर आपका बिहार या फिर आपका बिहार तो correct answer बनेगा कि सरवाधिक लोगसभा सीट वाला राज्य कौन सा है तो आपका U.P है यानिकी उत्र-प्रदेस उत्र-प्रदेस में जो कि लोगसमां की सीटे कितनी हैं राजी सभा की आप से बात किया राजी सभा की तो 31 सीटे हैं आप लोग याद रखेंगे अगर आपसे question आपका हो कि उत्रपदेश में विधान सभा सीटे कितनी हैं तो विधान सभा सीटे जो कि कितनी हैं दोस्तों तो आपकी हैं 403 सीटे तो आपकी हैं विधान सभा की अगर लोग सभाकी है आपकी 80 और आपके राज सभाकी कितनी है तो आपकी 31 अगर विधान सभाकी कोई पुछे तो आपकी कितनी है